Hello students, myself Professor Amit Pardesi. Welcome to the lecture number 3 of Parallel Lines. So बच्चों, हमने लास्ट टू लेक्चर्स में Parallel Lines के बारे में पढ़ाई किया, Transversal के बारे में पढ़ाई किया और Parallel Lines की वजह से जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स बनते हैं वो इक्वल होते हैं। Parallel Lines के वजह से जो इंटीरियर एंगल्स बनते हैं वो सप्लीमेंट्री होते हैं। Parallel Lines की वजह से इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स बनते हैं वो कॉन्ग्रेंट होते हैं। Parallel लाइन की वजह से एक्सटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स बनते हैं, दे टू आर कॉन्ग्रेंट। ठीक है, इसके ऊपर हमने लास्ट टू लेक्चर्स में कुछ टॉपिक्स देखे, कुछ क्वेश्चंस हमने स्टडी किए। आज है लेक्चर नंबर 3। सो प्रीवियस लेक्चर का एक शॉर्ट रिवीजन करेंगे थ्रू वन टेक्सुअल क्वेश्चन। बच्चों, एक टेक्सुअल क्वेश्चन की मदद से हम प्रीवियस टू लेक्चर्स में क्या-क्या पढ़ लिया उसका एक शॉर्ट रिवीजन भी हो जाएगा एंड then फिर हमारा चैप्टर आगे बढ़ेगा बच्चों। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन इस लेक्चर का, लेक्चर नंबर 3 का पहला क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन के थ्रू हम प्रीवियस लेक्चर में क्या पढ़ाई किए थे उसका रिवीजन भी हो जाएगा बच्चों। ओके, चलिए इस क्वेश्चन में क्या लिखा है चलो देखते हैं। Okay, line AB is parallel to line CD। बच्चों यहां पे लिखा है कि लाइन AB पैरेलल है लाइन CD को। Okay, and line PQ is a transversal. Line AB यहां पर दिख रहा है, लाइन CD यहां पर दिख रहा है और लाइन PQ जो Transversal है वो यहां पे दिख रहा है बच्चों। यहां पे एक एंगल का 105 डिग्री है बच्चों, क्लियर। और हमें चार एंगल्स का मेजर्स फाइंड करना है, क्लियर। पहला एंगल है ART। चलिए देखते हैं एंगल ART किधर है। ये रहा angle ART। Then CTQ, angle CTQ ये रहा, and angle DTQ, angle DTQ ये रहा, एंड एंगल PRB और एंगल PRB ये रहा। तो ये है चार एंगल जिन्हें हमें फाइंड करना है एंगल BRT की मदद से, क्योंकि एंगल BRT 105 डिग्री दिया हुआ है बच्चों। ओके, चलिए अब कैसे मिलेगा एक एक एंगल, चलिए देखते हैं हम। सबसे पहले तो मैं यहां पे आपको ART दिखाऊंगा। ध्यान से इन दोनों एंगल्स को देखिए बच्चों, ध्यान से इन दोनों एंगल्स को देखिए बच्चों, ये दोनों लीनियर पेयर में है, ये दोनों एंगल लीनियर पेयर में है। तो फिर 105 को हम 180 से सब्ट्रैक्ट करेंगे बच्चों, तो मुझे इसका आंसर 75 डिग्री मिल जाएगा। ओके, हाउ मच? 75 डिग्री मिल जाएगा। मतलब हमारा पहला फाइंड जो है वो 75 डिग्री है, ये हमें पता चल गया लीनियर पेयर की मदद से।
अब ये 75 डिग्री तो सामने से यहाँ पर वर्टिकल अपोजिट एंगल देखने को मिल रहा है बच्चों, तो ऑटोमेटिक पीआरबी भी हो जाएगा 75। कोई डाउट है बच्चों? समझ में आ गया रहेगा आपको, एम आई राइट? ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए पैरेलल लाइन होने के वजह से और ये Transversal होने की वजह से ये जो करस्पॉन्डिंग एंगल बन रहा है बच्चों, ये जो करस्पॉन्डिंग एंगल बन रहा है इसका कितना आ जाएगा 75 डिग्री, क्योंकि ये एंगल 75 है। क्लियर ना? सेम यहाँ पर भी करस्पॉन्डिंग एंगल बन रहा है बच्चों, तो ये 105 है तो ये भी 105 होगा। तो इस तरीके से हमने चारों फाइंड हमारे ढूंढ लिए हैं, ठीक है। अब इसे लिख के देखेंगे स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से हमने इन एंगल्स को ढूंढा है, ठीक है। तो चलो बच्चों देखिए यहां पर ध्यान से। सॉल्यूशन, फर्स्ट पॉइंट, सबसे पहले बच्चों हमने यहां पर ये 75 डिग्री ढूंढा है लीनियर पेयर से। इन दोनों को लीनियर पेयर में देखा हमने और फिर उसके बाद हमने ये 75 डिग्री फाइंड किया। तो चलिए इसका स्टेप बनेगा, ध्यान देना है आपको। Okay, angle B R T plus angle A R T is equals to 180 degree linear pair. Okay बच्चों, तो यहां पर हमने इन दोनों एंगल्स को लीनियर पेयर में दिखा दिया। उसमें से बी आर टी हमारे पास 105 है plus angle A R T is equals to 180 degree. Angle A R T is equals to 180 minus 105, that is nothing but 75 degree. So बच्चों यहां पर हमारा इस तरीके से पहला फाइंड आ चुका है। अब हम दूसरा फाइंड ढूंढने जा रहे हैं, सब लोग ध्यान देंगे बच्चों। ओके, फाइंड नंबर 2। उसके बाद हमने वर्टिकल अपोजिट एंगल से इसे 75 ढूंढा था, ठीक है। So angle P R B is equals to angle A R T और दोनों का 75 है। रीजन बड़ा सिंपल है, vertically opposite angle, vertically opposite angles. Okay, vertically opposite angle से हमने पीआरबी को भी फाइंड कर दिया है। तो इस तरीके से चार में से दो फाइंड तो हमारे आ चुके हैं बच्चों। अब थर्ड पॉइंट ध्यान देना है आपको। Okay, now the third point, now third point में बच्चों हम करस्पॉन्डिंग एंगल्स दिखाना है। यहां पर भी करस्पॉन्डिंग एंगल्स दिखाना है, लेकिन करस्पॉन्डिंग के लिए हमें पहले पैरेलल और Transversal बताना पड़ेगा। So line A B is parallel to line C D line PQ is a transversal, is a transversal, ये हमें पहले से पता है बच्चों, am I right? So point number four, point number four, हम करस्पॉन्डिंग एंगल्स को इक्वल दिखाएँगे बच्चों। अब कौन है करस्पॉन्डिंग एंगल्स, देखें यहाँ पर angle A R T and angle C T Q. Angle C T Q is equals to angle A R T and both are 75 degree. The reason is very simple, corresponding angle, corresponding, okay, angles. तो मेरे ख्याल से सारे बच्चों को यहां तक समझ में आ चुका है, am I right? Now point number 5, एक और करस्पॉन्डिंग एंगल है जो यहां दिख रहा है हमें, अब उसे भी इक्वल दिखाएँगे। ओके, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है, एक का नाम है डी टी क्यू और दूसरे का B R T. So angle D T Q is equals to angle B R T and both are 105 degree. Okay, 105 degree. The reason is very simple, corresponding angle, corresponding angles. Okay बच्चों, तो यहां पर ये हमारा क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व हो चुका है और चारों फाइंड हमने ढूंढ लिया है बच्चों, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के बहाने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स का रिवीजन भी हो गया बच्चों, क्लियर। अब चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं हम, clear. Now three more properties जो आज हम देखने वाले हैं और जिसकी मदद से चैप्टर और आगे बढ़ेगा। Three more properties and this are very important properties. जैसे हमने क्या देखा कि पैरेलल लाइन है तो करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है, बराबर है कि नहीं? पैरेलल लाइन है तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स जो फॉर्म होंगे वो इक्वल होते हैं। अब उल्टा सोचो बच्चों, उल्टा सोचो, मैथमेटिक्स में कहते हैं कन्वर्स सोचो, ओके, उसका उल्टा सोचो। अगर करस्पॉन्डिंग एंगल जो बन रहे हैं अगर वो कॉन्ग्रेंट है तो फिर लाइंस क्या होंगे? पैरेलल, ठीक है। जैसे हम कहते हैं लाइंस पैरेलल है तो करस्पॉन्डिंग एंगल जो फॉर्म होंगे वो क्या होंगे? इक्वल। अब उल्टा सोचो, करस्पॉन्डिंग एंगल जो फॉर्म हो रहे हैं अगर वो इक्वल है तो लाइंस क्या हो जाएँगे? पैरेलल। तो इसी तरीके से अगर इंटीरियर एंगल जो फॉर्म हो रहे हैं अगर वो सप्लीमेंट्री है तो फिर ऑटोमेटिक लाइंस क्या हो जाएँगे? पैरेलल, राइट। और इसी तरीके से अगर इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल, जिसे हम ऑल्टरनेट एंगल्स भी कहते हैं, अगर इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स कॉन्ग्रेंट है तो फिर ऑटोमेटिक लाइंस क्या हो जाएँगे? पैरेलल। तो ये तीन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है जो कन्वर्स है, they are the converse property. जो हमने प्रीवियस तीन प्रॉपर्टीज पढ़ी थी उसका ये कन्वर्स प्रॉपर्टी है। तो इनके अकॉर्डिंग भी हमें सोचना पड़ता है। तो चलिए इन तीन प्रॉपर्टीज को एक शॉर्ट में रीड कर लेते हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है। तो पहला property, if the interior angles formed by the transversal of two distinct lines are supplementary, यहां पर इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री बच्चों, supplementary, then, then the lines are parallel. वो जो डिस्टिंक्ट लाइंस होंगी, जो दो लाइन होगी जिनके थ्रू यहां पर इंटीरियर एंगल्स बन रहे हैं, वो इंटीरियर एंगल जो सप्लीमेंट्री है वो डिस्टिंक्ट लाइंस ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे बच्चों, they will become parallel, they will become parallel. Okay, तो इंटीरियर एंगल अगर सप्लीमेंट्री है तो ऑटोमेटिकली लाइंस क्या हो जाएंगे बच्चों, पैरेलल हो जाएंगे। ये चीज दिमाग में रख लीजिए। Now come to the second property, if a pair of alternate angles form, अगर ऑल्टरनेट एंगल्स बन रहे हैं, if the pair of alternate angles are formed by a transversal of two lines is congruent, alternate angles congruent है बच्चों, then the two lines are parallel, then the two lines are parallel, then the two lines are parallel. सुना कि नहीं, समझा ना कि जब इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं तब लाइंस पैरेलल होते हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो लाइन पैरेलल होते हैं। और उसी तरीके से बच्चों corresponding angles, a pair of corresponding angles which are formed by a transversal of two lines is congruent, then the two lines are parallel to each other. तो यहां पर हमने तीनों प्रॉपर्टीज देख लिया है। अब, अब जो क्वेश्चंस आएंगे वहां पर आपको क्या देखने मिलेगा, maybe, maybe interior angles supplementary मिलेंगे, तो हम लाइंस को क्या बोलेंगे, पैरेलल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, पैरेलल बोलेंगे। और जब हम इंटीरियर एंगल्स की मदद से लाइंस को पैरेलल कहते हैं तो हम ब्रैकेट में रीजन लिखेंगे इंटीरियर एंगल टेस्ट। क्या लिखेंगे बच्चों, इंटीरियर एंगल टेस्ट। ओके, और जब हम ऑल्टरनेट एंगल्स को कॉन्ग्रुएंट देखते हैं तो हम तब भी लाइंस को क्या बोलेंगे, पैरेलल। लेकिन उस वक्त, उस वक्त हम ब्रैकेट में रीजन लिखेंगे ऑल्टरनेट एंगल टेस्ट, क्योंकि हमने वहां पर कौन से एंगल की मदद से पैरेलल बोला, ऑल्टरनेट एंगल की मदद से, इसलिए उस वक्त रीजन आएगा ऑल्टरनेट एंगल टेस्ट। ओके बच्चों, जब हम करस्पॉन्डिंग एंगल्स को कॉन्ग्रुएंट देखेंगे तब भी हम लाइंस को पैरेलल बोलेंगे, लेकिन उस वक्त रीजन होगा करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट। ये चीज आपको भूलना नहीं है बच्चों, ठीक है। चलिए, तो अब इसी नॉलेज की बेसिस पे, इन्हीं प्रॉपर्टीज की बेसिस पे अब हम कुछ टेक्सचुअल क्वेश्चंस को आज सॉल्व करने वाले हैं बच्चों। तो एवरीबॉडी चलिए स्क्रीन पे देखेंगे the first question from exercise या प्रैक्टिस सेट नंबर 2.2। ओके, यहां पर y is equals to ये जो y angle है इसका 108 डिग्री है और x का 71 डिग्री है। और उन्होंने बोला है कि क्या ये लाइन M और ये लाइन N पैरेलल है क्या? तो ध्यान से देखिए x और y को, कौन से शेप में है ये दोनों एंगल? ये दोनों C शेप में है और C शेप के एंगल्स को हम क्या कहते हैं बच्चों? C शेप के एंगल्स को हम इंटीरियर एंगल्स कहते हैं। ये दोनों इंटीरियर एंगल्स है। क्या ये दोनों इंटीरियर एंगल्स का टोटल 180, 180 डिग्री हो रहा है क्या? चेक करेंगे हम लोग। अगर, अगर इन दोनों एंगल्स का टोटल 180 डिग्री होता है तब ये इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री हो जाएँगे, और जब इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं तब लाइन पैरेलल हो जाता है बच्चों, तब लाइन पैरेलल हो जाता है। तो चलिए चेक करेंगे क्या x और y जो इंटीरियर एंगल्स है सी शेप में, क्या उनका टोटल 180 है या नहीं। Solution, angle x and angle y are the interior angles. Angle x plus angle y is equals to 71 plus 108, that is equals to 179, which is not equals to 180, which is not equals to 180. That means angle x and angle y are not supplementary. वो सप्लीमेंट्री नहीं है, मतलब इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री नहीं है। Therefore interior angles are not supplementary. और जब इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री नहीं है तो line M is not parallel, is not parallel to line N. तो यहां पर यह क्वेश्चन हो जाता है बच्चों सॉल्व। कैसे सॉल्व किया देखा आपने, एम आई राइट? तो हमने क्या किया, सबसे पहले यह बताया कि x और y इंटीरियर एंगल है, okay, they are in the C shape. उनको बाद में हमने ऐड किया, ऐड करके 179 दिख रहा है हमको, मतलब वो 180 के साथ इक्वल नहीं है, मतलब x और y सप्लीमेंट्री नहीं है, मतलब इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री नहीं है बच्चों। और जब इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री नहीं है तो लाइन भी पैरेलल नहीं है। तो ये क्वेश्चन यहां पर आपको समझ में आ गया रहेगा, एम आई राइट बच्चों? चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। द नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर एंगल ए और एंगल बी इक्वल है बच्चों, एंगल ए और एंगल बी इक्वल है, they are congruent to each other, और हमें प्रूफ करना है कि ये लाइन एल और लाइन एम पैरेलल है क्या। तो इन दोनों को प्रूफ करने के लिए बच्चों हम यहां पर, हम यहां पर एक एंगल की मदद लेंगे और वो एंगल होगा एंगल सी।
ओके, हम एक एंगल की मदद लेंगे, उसका नाम है एंगल सी। क्लियर? चलिए अब मैं आपको इसका प्रूफ समझाऊँगा। बड़ा सिंपल सा छोटा सा प्रूफ है, ध्यान देना है आपको। क्लियर? सबसे पहले तो ए कॉन्ग्रुएंट टू बी है, ये बात मानते हो? बराबर। तो पहला पॉइंट वही लिख लेंगे, A is congruent to angle B। कहां से पता चला हमें? गिवन से, ठीक है ना बच्चों? ठीक है। अब एंगल ए जो है वो एंगल सी के साथ देखिए, एंगल ए और एंगल सी को देखिए बच्चों, they are vertically opposite angles, they are vertically opposite angle. ध्यान से देखिए बच्चों, they are vertically opposite angles, मतलब angle A is also congruent to angle C, vertically opposite angle. A congruent to B है, A congruent to C है, तो फाइनली इन दोनों स्टेप्स की मदद से क्या हम ऐसे नहीं लिख सकते कि angle B is also congruent to angle C from step number 1 and step number 2? बोल सकते हैं कि नहीं बच्चों? यस, जब A congruent to B है और A congruent to C है, so automatically B is congruent to angle C। अब B और C को देखिए बच्चों, they are in F shape, मतलब वो करस्पॉन्डिंग एंगल्स है और वो यहां पर कॉन्ग्रुएंट हो चुके हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो चुके हैं। तो याद कीजिए बच्चों, थोड़ी देर पहले हमने बात की थी कि जब करस्पॉन्डिंग एंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो लाइंस क्या हो जाती है, लाइंस पैरेलल हो जाती है। तो जब ये सी और बी एंगल कॉन्ग्रुएंट है तो लाइन एल और लाइन एम दोनों आपस में क्या हो जाएंगे बच्चों, they will become parallel, they will become parallel. तो यहां पर हम फोर्थ स्टेप लिखेंगे, line L is parallel to line M. कौन से एंगल की मदद से हमने इन्हें पैरेलल बोला है? एफ शेप, एफ मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल। तो यहां पर हम रीजन लिखेंगे करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट। जैसे मैंने आपको कहा था कि यहां पर हम करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट से इन दोनों लाइंस को पैरेलल बोलेंगे। तो यहां तक सबको समझ में आ गया, एम आई राइट? तो ये क्वेश्चन यहां पे प्रूव हो गया, एम आई राइट? चलिए अब हम आज के लेक्चर का नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बच्चों, ठीक है। कई बार हमने देखा है कि क्लासेस के tuition teachers, school teachers geometry के टेस्ट में इसे पूछते ही पूछते हैं और इसका वेटेज है एटलीस्ट 3 मार्क्स। ये क्वेश्चन 3 मार्क्स का है, कई टीचर्स इसे 2 मार्क्स के लिए भी दे देते हैं बच्चों, ठीक है। तो चलिए बच्चों, एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये।
एंगल ए एंगल बी के साथ कॉन्ग्रेंट है, एंगल एक्स एंगल वाई के साथ कॉन्ग्रेंट है, और हमें प्रूफ करना है line L the first one is parallel to line N the third one. पहला लाइन जो एल है वो एन के साथ पैरेलल है क्या, प्रूफ करना है। ठीक है, अब कैसे प्रूफ करेंगे तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये देखने, देखने को कहूँगा कि ए और बी को देखिए जो कॉन्ग्रेंट है डायग्राम के अंदर, एंगल ए और एंगल बी को देखिए। Angle A and angle B both are congruent to each other and both are in F shape. ध्यान से देखिए बच्चों, दोनों एफ शेप में हैं, मतलब बोथ आर करस्पॉन्डिंग एंगल्स। और जब करस्पॉन्डिंग एंगल्स कॉन्ग्रेंट होते हैं तो लाइंस क्या हो जाती है, लाइंस पैरेलल हो जाती है। तो सोचिए इन दोनों को देखकर कौन सी लाइंस पैरेलल होगी। सोचिए बच्चों, देखिए बच्चों, इन दोनों को देखिए और सोच के बताइए कौन से दो लाइंस पैरेलल हो गई, एल और एम। कौन सी लाइन पैरेलल हो गई, एल एंड एम। तो बच्चों सबसे पहले प्रूफ में angle A is congruent to angle B, कहां से पता चला हमको, गिवन से। तो लाइन एल किससे पैरेलल हो जाएगा, लाइन एम को। ए और बी कौन सा एंगल है, करस्पॉन्डिंग एंगल। तो जब पैरेलल बोलेंगे तो हम यहां पर रीजन क्या लिखेंगे बच्चों, करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट। क्या लिखेंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट। तो यहां पर मैं जानता हूं, मैं जानता हूं कि एल को एन के साथ पैरेलल करना है, लेकिन एल किसको पैरेलल हो गया है फिलहाल, फिलहाल किसको पैरेलल हो गया है, एम के साथ। डरो मत बच्चों, देखते जाइए, अभी तो सम हमने शुरू किया है। अब एक्स और वाई को देखिए, एक्स और Y both are congruent to each other, दे दिया है क्वेश्चन में, दे दिया है बच्चों। और दोनों कौन से शेप में, जरा देखिए बच्चों, दोनों कौन से शेप में है, they are in a Z shape, they are in a Z shape बच्चों। जेड शेप के एंगल्स कॉन्ग्रेंट है। ये दोनों को देखिए, जेड शेप के एंगल्स कॉन्ग्रेंट है। तो सोच के बताइए बच्चों कौन सी लाइन पैरेलल हो गई, कौन सी लाइन पैरेलल हो गई, M parallel to N. Okay, so angle X is congruent to angle Y, ऐसा दे दिया है। Okay, so line M will be parallel to line N. कौन से शेप की मदद से हमने इन्हें पैरेलल बोला, जेड शेप, मतलब ऑल्टरनेट एंगल्स। तो यहां पे रीजन आएगा बच्चों, ऑल्टरनेट angle test. चलिए अब हम सम की आखिरी में आ चुके हैं हम। ध्यान से देखिए स्टेप नंबर 2 को और स्टेप नंबर सॉरी यह 3, इधर 4 और स्टेप नंबर 5। नाउ स्टेप 2 और 4 को देखिए बच्चों, L पैरेलल है M को, M पैरेलल है N को, तो finally line L will be parallel to line N, और ये हमें पता चल चुका है from step number 2 and step number 4। तो जब L M को पैरेलल है, M N को पैरेलल है, तो इन दोनों स्टेप्स की मदद से क्या हम ऐसा नहीं कह सकते कि line L is parallel to line N बोल सकते हैं, और इस तरीके से हमारा ये टू प्रूफ आ गया। तो चलिए बच्चों, ये क्वेश्चन यहां पे एंड होता है। अब बच्चों आज का लेक्चर हम यहीं पे एंड करेंगे। आई होप दैट कि आज के लेक्चर के सारे क्वेश्चंस और सारे टॉपिक आपको समझ में आए होंगे। एम आई राइट? घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, दुआओं में हमें याद रखिए। आज के लिए इतना ही। Thank you students.